बिहार का सरकारी खजाना एक बार फिर से सत्तारूढ़ गठबंधन के विधायकों और विधान पार्षदों के लिए खोल दिया गया है। जदयू और बीजेपी के दर्जनों ऐसे विधायकों और विधान पार्षदों को राज्य मंत्री की तरह सुख सुविधा देने का फैसला लिया गया है, जो मंत्रिमंडल में शामिल नहीं है। सत्तारूढ़ गठबंधन के दर्जनों ऐसे विधायक और विधान पार्षद हैं जिन्हें राज्य मंत्री और कैबिनेट मंत्री की तरह सुख सुविधा देने का फैसला लिया गया है, वेतन भत्ता देने का फैसला लिया गया है। दरअसल मंगलवार को हुई नीतीश कैबिनेट की बैठक में बिहार विधानसभा और विधान परिषद में सत्तारूढ़ गठबंधन के सचेतकों को राज्य मंत्री की तरह वेतन भत्ता और सुख सुविधा देने का फैसला लिया है। सत्तारूढ़ गठबंधन के सचेतकों को मंत्री की तरह सुख सुविधा देने की परंपरा नीतीश कुमार ने ही शुरू की थी। पहले उन्हें उप मंत्री का दर्जा दिया जाता था, ऐसे में उन्हें सुख सुविधा थोड़ा कम मिलता था। आज उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया है। अब उन विधायकों का नाम जानिए जिन्हें कैबिनेट के फैसले से लाभ हो रहा है। बिहार विधानसभा में जदयू बीजेपी ने सत्तारूढ़ गठबंधन के नौ विधायकों को सचेतक नियुक्त कर रखा है। सिकटी के विधायक विजय कुमार मंडल, सहरसा के विधायक आलोक रंजन, बनमनखी के विधायक कृष्ण कुमार ऋषि, बिस्फी के विधायक हरिभूषण ठाकुर उर्फ बचौल, दरभंगा के विधायक संजय सरावगी, वजीरगंज के विधायक वीरेंद्र सिंह, मटिहानी के विधायक राजकुमार सिंह, हरलाखी के विधायक सुधांशु शेखर और गोपालपुर के बहुचर्चित विधायक नरेंद्र कुमार नीरज उर्फ गोपाल मंडल विधानसभा में सत्तारूढ़ गठबंधन के सचेतक हैं। वहीं सत्तारूढ़ गठबंधन ने बिहार विधान परिषद में भी दो सचेतकों की नियुक्ति कर रखी है। नीरज कुमार और रीना यादव सत्तारूढ़ गठबंधन के सचेतक हैं। इन सारे विधायकों और विधान पार्षदों को पहले उप मंत्री का दर्जा दिया गया था। आज कैबिनेट की बैठक में उन्हें राज्य मंत्री की तरह सुख सुविधा देने का फैसला लिया गया है। नीतीश कैबिनेट की बैठक में जो फैसला लिया गया है, इसके क्या फायदे होंगे ये जानना भी बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा ही ये परंपरा शुरू की गई थी और अब एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कैबिनेट में यह फैसला लिया गया है। सत्तारूढ़ गठबंधन यानी जदयू और बीजेपी के करीब एक दर्जन से भी अधिक विधायकों और विधान पार्षदों को मंत्री की माफिक वेतन भत्ता मिलेगा, सुख सुविधा मिलेगी। ये वैसे माननीय हैं जो बिहार मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हैं। दरअसल राज्य मंत्री का दर्जा मिलने के बाद इन सारे विधायकों और विधान पार्षदों का वेतन भत्ता बढ़ जाएगा, यात्रा के लिए सुविधा बढ़ेगी, वे कई निजी लोगों को अपना कर्मचारी नियुक्त कर पाएंगे जिन्हें सरकारी कर्मचारियों की तरह सरकार से वेतन मिलेगा। एक मंत्री को ऐसे पांच निजी कर्मचारी रखने का अधिकार है।
बिहार विधानसभा और विधान परिषद में राज्य सरकार ने कुल सत्रह नेताओं को उपनेता, मुख्य सचेतक, उप मुख्य सचेतक और सचेतक बनाकर मंत्री का दर्जा दे रखा है। विधानसभा में बीजेपी के जनक सिंह उप मुख्य सचेतक हैं, उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा हासिल है। विधान परिषद में जदयू के संजय कुमार सिंह उर्फ गांधी जी मुख्य सचेतक हैं। वहीं बीजेपी के राजेंद्र गुप्ता और ललन सर्राफ उपनेता हैं। तीनों को कैबिनेट मंत्री की सुविधा हासिल है। विधान परिषद में ही बीजेपी के संजय मयूख उप मुख्य सचेतक हैं और उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा हासिल है। ऐसे में जो फैसला लिया गया है नीतीश कुमार की कैबिनेट में, अब देखना दिलचस्प रहता है कि वो फैसला कितना सही साबित होता है, क्योंकि ये परंपरा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा ही शुरू की गई थी और एक बार फिर से इसे लागू किया जा रहा है। बिहार सरकार का खजाना सत्तारूढ़ गठबंधन के विधायकों और विधान पार्षदों के लिए खोल दिया गया है। सत्तारूढ़ गठबंधन के दल जदयू और बीजेपी के दर्जनों ऐसे विधायकों और विधान पार्षदों को राज्य मंत्री की माफिक सुख सुविधा मिलेगी जो बिहार मंत्रिमंडल में शामिल नहीं है। तो अब देखना दिलचस्प रहता है कि नीतीश कुमार के इस फैसले से क्या कुछ बदलाव होता है और इसके क्या फायदे होते हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.